देखो यार अब एके टाइम पे बिना काफी लोग ऐसे हैं जो कि एनिमे को कार्टून से कमपेर करते हैं इवन आपके भी फ्रेंड गुरूप में कोई ना कोई ऐसा जरूर होगा इसी वी आज की इस वीडियो में टोब फाइथ ऐसी रोमेंस एनिमे मूवीज बताऊंगा जो कि आपको उसके विजुवल्स और उसकी स्टोरी से प्यार करा देगी अपनी ये पहली मूवी स्टार्ट होती है एक हाई स्कूल में पढ़ रहे लड़के के अराउंड जो की अपने घर से बाग चुका होता है जहाँ पर वो एक हीरा अमानो नाम की लड़की से मिलता है जिसके पास बारिश को मैनिप्लेट करने की पावर्स होती है पर अपनी वो इन शक्तियों को यूज खुद के लिए नहीं बलकि दूसरों की मदद करने के लिए करती है पर आगे चल कि उसके साथ कुछ ऐसा होता है कि वहाँ पर उसकी शक्तिया उसी के लिए एक श्राप बन जाती है और इसी टाइम पे आपको आपको हीना और होडगा की लव स्टोरी के दुरूप आखों को सुकून देने वाले काफी अमेजिंग लेवल के विज्वल्स दिखाई देंगे इस फैंटेसी रोमेंस मोवी का नाम है वैरिरिंग विद यू जिसे आएम डीबी पे 7.1 की रेटिंग मिली है जो कि आपको प्राइम वीडियो पर देखने को मिल जाएगी अब अपनी अगली मोवी वन ओफ दा मोस्ट हर्ट ब्रेकिंग मोवी में से एक है जो की टोटल तीन स्टोरीज में डिवाइड है और इसकी मेन कैरेक्टर भी तीन है तकाकी अकारी और कैन्य है जिसमें तकाकी का ये कहना होता है कि चैरिव लोसम्स के पत्ते 5 सेंटीमिटर पर सेकिंड की स्पीड से नीचे गिरते हैं और जैसे कि दो लोग बात सेकिंड में एक दूसरे से ब्यार करने लगते हैं और वो उतने ही चल्दी एक दूसरे से अलग भी हो जाते हैं अब यहाँ पर ये मूवी हमें यही समझाती है कि कुछ लोग हमारी लाइफ में एक बह पास के लिए नहीं बलकि actually उसको feel करने के लिए देखते हो तो इसकी एंडिंग में maximum chance है कि आपकी आकों से guaranteed आसो निकल जाएंगे इस romance drama movie का नाम है 5 cm per second जिसे IMDB पे 64,000 लोगों ने 7.5 की rating दी है अब अपनी अगली movie गुमती एक लड़की के अराउंड जो कि एक दिन एक mysterious आदमी से मिलती है जिसके तुरंत बाद वो एक alternate dimension का portal खोल देती है एंड इस incidence के बाद उसे ये पता चलता है कि उसके इस portal को खोलने से अब उसे ने पूरी दुनिया को एक बहुती बड़े खत्रे में डाल दिया है और इन सब की पीछे होता है कि दाइजीन नाम का बिल्ला जो की एक तरीके से उस portal का गार्ड होता है अब इस time पे वो help मांगती उस mysterious आदमी से बट डाइजीन उसे भी एक three-legged chair में बदल देता है अब इसके बाद आपको इस movie में बरपूर एडवेंचर के साथ साथ एक के बाद एक mind-blowing twist and turns भी देखने को मिलेंगे इस action adventure movie का नाम है सुजू में जिसे IMDb पे 41,000 लोगों ने 7.6 की rating दिये है तो अपनी अगली movie में हमें एक हारुकी सिंगा नाम की लड़की देखने को मिलती है जो कि एक medical problem से सफर कर रही होती है जिसमें उसके pancreas की वज़े से अब उसके पास जीने के लिए अब बस एक ही साल बचा है और अपनी वो इस बिमारी के बारे में अपने किसी भी दोस्ट के साथ कुछ भी share नहीं करती पर एक दिन hospital में वो एक लड़के से मिलती है जिसको उसकी बिमारी के बारे में पता चल जाता है और यहीं से वो दोनों एक दूसरे के इतने close आ जाते हैं कि उन दोनों के मन में एक दूसरे के लिए काफी feelings आ जाती है बट उस लड़की के पास अब जीने के लिए बहुत ही limited time बचा होता है बट इसकी ending में कुछ ऐसा होता है कि वो scene देखने के बाद वो मेरे mind में इतना deeply हिट करता है जिसकी वज़े से वा काफी दिनों तक उस feeling की वज़े से traumatized रहा था इस romance drama movie का नाम है I want to eat your pancreas जिसे IMDV पे 25,000 से जादा लोगों ने 8 की rating दिये है देखो यार अब अपनी अगली movie के इतनी बड़ी masterpiece है कि भले ही आप लिष्ट कोई और movie देखो ना देखो पर आप इसे एक try जरूर देना इसकी कहानी स्टार्ट होती है एक बहुत ही खुपशूरत meteor shower से जिसमें एक मिट्सूहा नाम के लड़के ये wish मांगती है कि कास वो एक बहुत ही बड़ी city में रह रही होती पर यहाँ पे उसे ये नहीं पता होता कि अगले ही दिन उसकी ये wish पूरी भी हो जाती है जिसमें वो एक city में रह रहे ताकी नाम के लड़के से उसकी बोडी switch हो जाती है जिसमें मिट्सूह ताकी की बोडी में चली जाती है और ताकी मिट्सूह की बोडी में अब इसके बाद आपको इस movie में एक से बढ़कर एक twist and tense के साथ साथ काफी amazing level के surprising elements भी देखने को मिलते हैं और इसकी ending काफी open और तिल तोड़ देने वाली लगती है जिसमें वो एक दूस्तरे के साथ रह पाते हैं नहीं वो आप ये movie देख कर जानो इस fantasy romance movie का नाम है Your Name जिसे IMDB पे 3,24,000 लोगों ने 8.4 की rating दिया है अब अगर आपको ये video 84 भी अच्छी लगी तो click that like button and enjoy these movies with your loved ones